डिवाइड है 3x q plus x plus 2x plus 5 by 1 plus 2x plus x square हमें क्या करना है विवा में डिवाइड करना है 3x q plus x square plus 2x plus 5 इसको डिवाइड किस्से करना है इसको डिवाइड करना है इसको लिखें किस ओर में इस ओर में लिखेंगे x square plus 2x plus 1 सबसे बड़ी पावर यहां यहां भी सबसे बड़ी पावर फिर उससे चोटी फिर उससे चोटी ऐसी सबसे बड़ी पावर फिर उससे चोटी फिर उससे चोटी यहां पर सबसे बड़ी इस वाले 3x cube को पकड़ो और इस वाले x2 को पकड़ो इस 3x cube से आप x2 को 3x cube को x2 से डिवाइड करोगा तो क्षेंट क्या आएगा 3x, तो मैंने यहां लिख दिया 3x, आप क्या होगा देखिए, अब होगा मैं क्या करूंगा इस x2 को 3x गरूंगा तो पहले आएगा पहले आएगा 3x4 फिर मैं इस 2x को 3x मौल टिब्लाय करूंगा को किया आएगा 2x into 3x6 फिर इस वन को 3 x मौल टिब्लाय करूंगा तो क्या आएगा 3x ठीक है अब next मैं क्या करूँआ देखिए ये सारे जो प्लस वा नहीं नहीं माइनस में गनवट कर दूँआ ये प्लस की जगा माइनस ये प्लस की जगा माइनस इस से क्या होगा सबसे पहली चीज यहां पर ये कर जाएगा 3x क्यूब से 3x क्यूब ठीक है फिर x2-6x2 ये ध़के जाए कि बिए वाला प्लस के नहीं यहां पर कौपी कर दिया है अब मैं next step क्या करूँआ यह जो mình a stay X2 यहां पर पहली टाम है भाउ्नास 5 X2 को एस माईनस 5 X2 को मैं डिवाईड करूँ हूँ हूँ एक स्कुवे से थीक है तो यह क्या आएगा क्या आजएगा माइनस 5 तो यह जो मेरा माइनस 5 है थीक है तो इसको मैंने यहाँ पहुचा दियाँ अब मैं क्याguru हुआ है पहलेख स्कुर को माइनस ओर साई करूँ 550 तो पहले क्या आएगा इस माइनमस डाइच सुछ फिर इसट को म Mm at the minute 국 गर और खि कैर मांच दियाँ गाएगा अबी क्या करेंगे अभी हम यहां जो माइननस निंगी अ करदेंगे series सान उल्टे कर देंगे प्लस यह माइनस ऐन एकस पर यह तो कट नहीं है ठीक है इन मने कार दिया दिए जों तो कट गएंगेitute उसके बाद मेरे पाद क्या बचेका तुके मैनस एक्स ball san एक ता 9 x plus 5 है यहां पर यहां नियुटा प्लस 5 प्लस 5 मिलकर का हो गया 10 देख़्ोच आप क्या यहां दिवाइट करने वाली गाम है इसकी डिघ्री ए 2 इसकी पावर ए या डिघ्री है 2 और यह जो एक्स की पावर वन है इसकी पावर क्या है इसकी पावर है 1, जब यह पावर छोटी हो जाती है यहां पर, तो यह बन जाता है मेरा remainder, clear है, तो बस है मेरा division process खतम हो गया है, जो यह अब यहां पर मेरी चीज़े क्या क्या आ गया, remainder क्या आ गया, मेरा remainder हो गया, 9x, plus 10, quotient क्या हो गया, quotient will be 3x, minus 5, और बाकी तो हमें पता ह divisor क्या है, dividend क्या है हमारा, dividend तो है 3x cube, plus x square, plus 2x, plus 5, और हमारा divisor क्या है, x square, plus 2x, plus 1, I hope clear होगा सबको,